विवेशना में आज कहानी भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के जीवट और शालीन तकूँ विवेशना में अभिवादन सुईकार करिये रेहान फदल का अयूब साहब कहते रहे क्या हम तो अपने टैंकों को लेकर आगे बढ़ेंगे सेक्डों टैंकों के साथ और टहलते हुए डिली पहँच जाएंगे तो इस तरह से टहलते हुए घूमते हुए डिली में आने का उनका अरादा था और जब ये इरादा हो तो कुछ अगर हम भी थोड़ी तरफ लाहोर की तरफ टहल कर चले गए तो मैं समझता हूं कि मैंने या हम लोगोंने कोई गलत बात तो ऐसी नहीं की ये आवाज है भारत के दूसरे प्रधान मंतरी लाल बहादुर शास्त्री की भारत पाकिस्तान युद खत्म हुए अभी चार ही दिन हुए थे जब प्रधान मंतरी लाल बहादुर शास्त्री ने दिली के राम लीला ग्राउंड में हजारों लोगों के सामने बोलना शुरू किया तो वो कुछ जादा ही अच्छे मूड में थे ये शास्त्री नहीं 1965 के युद के बाद भारती ने दित्व का आत्म विश्वास बोल रहा था ये वही शास्त्री थे जिनके पाँच फिट दो इंच के कद और आवास का अयूब ने एक साल पहले मजाक उड़ाया था पाकिस्तान में भारत के पूर उच्चा युक्त रहे शंकर बाजपेई ने इनकी हाल में मृत्ती हो गई है मुझे बताया था अयूब ने सोचना शुरू कर दिया था कि भारत कमजोर है वो नहरू के निधन के बाद दिल्ली जाना चाहते थे लेकिन उन्होंने गे के कर अपनी दिल्ली यात्रा रद कर दी थी कि अब किस से बात करें शास्त्री ने कहा आप मताईए हम आ जाएंगे वो गुट निर्पेक्ष सम्मेलन में भाग लेने काहरा गए हुए थे लोटते वक्त वो कुछ घंटों के लिए कराची में रुखे मैं प्रत्यक्ष दर्शी था जब शास्त्री को हवाई अड़े छोड़ने आयायूब ने अपने साथियों से इशारा करते हुए कहा था कि इनके साथ बार करने में कोई फाइदा नहीं है 65 की लड़ाई के दौरान अमरीकी राश्टपती लिंडन जॉनसन ने शास्त्री को धमकी दी थी कि अगर आपने पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई बंद नहीं की तो हम आपको पी-ल-480 के तहट जो लाल गेहूं भेशते हैं उसे बंद कर देंगे उस समय भारत गेहूं के उत्पादन में आत्म निर्भर नहीं था शास्त्री जी को ये बात बहुत चुभी क्योंकि वो बहुत स्वाभिमानी व्यक्ती थे शास्त्री के बेटे अनिल शास्त्री याद करते हैं और आज भी लोग उनको याद करते हैं चाहे उनका जय जवान जय किसान का नारा हो चाहे उनोंने हफ्ते में एक दिन उपवास करने की बात एक शाम उपवास करने की बात की हो जिससे की अपने स्वावेलमन पर आप सम्मान पर किसी परकार का कोई आघात ना पहुँचे और गर्व से जीना उनोंने भारत बाज़्चों को ठिकलाया कि हम हफते में एक समय भोजन नहीं करेंगे लेकिन विजेश से जो खाना आ रहा है मिजेशी मुलक की किसी उनके समक सम हात नहीं पहलाएंगे खाने के लिए उन्होंने देशवास्चीँ से कहा कि हम हफते में एक वक्त भोजन नहीं करेंगे उसकी वज़े से अमरीका से आने वाले गेहूं की आपूरती हो जाएगी लेकिन इस अपील से पहले उन्होंने मेरी मा ललिता शास्त्री से कहा कि क्या आप ऐसा कर सकती हैं कि आज शाम हमारे यहां खाना न बने मैं कल देशवास्कियों से एक वक्त का खाना न खाने की अपील करने जा रहा हूं मैं देखना चाहता हूं कि मेरे बच्चे भूके रह सकते हैं या नहीं जब उन्होंने देख लिया कि हम लोग एक वक्त बिना खाने के रह सकते थे तो उन्होंने देशवासियों से भी ऐसा करने के लिए कहा 1963 में कामराज योजना के तहट शास्त्री को नहरू मंत्री मंडल से स्तीफा देना पड़ा उस समय वो भारत के ग्रीह मंत्री थे कुलदीप नईयर ने मुझे बताया था उस शाम मैं शास्त्री के घर पर गया पूरे घर में ड्राइंग रूम को छोड़ कर हर जगे अंधेरा चाया हुआ था शास्त्री वहां अकेले बैठे अखबार पड़ रहे थे मैंने उन से पूछा कि बाहर बत्ती क्यों नहीं जल रही है उनका जवाब था अब से मुझे इस खर का बिजली का बिल अपनी जेब से देना पड़ेगा इसलिए मैं हर जगे बत्ती जलाना बरदाश नहीं कर सकता जब लाल बहदुर शास्त्री ताशकंद समेलन में भाग लेने रूस गए तो वो अपना खादी का उनी कोट पहन कर गए रूस के प्रधान मंतरी अलेकसी कोसिगिन फौरण ताड़ गए कि इस कोट से ताशकंद की सर्दी का मुकाबला नहीं हो पाएगा अगले दिन उन्होंने शास्त्री को ये सोच कर एक ओवर कोट भेट किया कि वो इसे ताशकंद की सर्दी में पहनेंगे अनिल शास्त्री बताते हैं अगले दिन कोसिगिन ने देखा कि शास्त्री फिर वही पुराना खादी का कोट पहने हुए है उन्होंने बहुत जिजगते हुए शास्त्री से पूछा कि क्या आपको वो कोट पसंद नहीं आया शास्त्री ने जवाब दिया वो कोट वाकई बहुत गर्म है लेकिन मैंने उसे अपने दल के एक सदस को कुछ दिनों के लिए पहनने के लिए दे दिया है क्योंकि वो अपने साथ इस मौसम में पहनने के लिए कोट नहीं ला पाया है कोसिगिन ने भारतिय प्रधानमंत्री और पाकिस्तानी राश्टपती के सम्मान में आयोजित किये गए सांस्क्रिटिक समारोह में इस घटना का जिकर करते हुए कहा कि हम लोग तो कम्मिनिस्ट हैं लेकिन प्रधानमंत्री शास्त्री सुपर कम्मिनिस्ट हैं लाल बहादुर शास्त्री के दूसरे बेटे सुनील शास्त्री भी एक घटना बताते हैं जब शास्त्री प्रधानमंत्री बने तो उनके सरकारी इस्तेमाल के लिए उन्हें एक शेवरले इंपाला कार दी गई एक दिन मैंने बाबू जी के निची सचिफ से कहा कि वो ड्राइवर को इंपाला के साथ घर भेज़ते हैं हमने ड्राइवर से कार की चाबी ली और दोस्तों के साथ ड्राइव पर निकल गए देर राद जब हम घर लोटे तो हमने कार गेट पर ही छोड़ दी और घर के पिछवाडे किचन के रास्ते से घर में खुसे मैं जाकर अपने कमरे में सो गया अगले दिन सुबह साड़े छे बजे मेरे कमरे के दर्वाजे पर दस तक हुई मैंने सुचा कोई नौकर दर्वाजा खट-कटा रहा है मैंने चिला कर कहा अभी मुझे तंग न करें क्योंकि मैं रात में देर से सोया हूँ सुनील शास्त्री आगे बताते हैं दर्वाजे पर फिर दस तक हुई और मैंने देखा कि बाबु जी सामने खड़े हैं उन्होंने मुझे मेज तक आने के लिए कहा जहां सब लोग चाए पी रहे थे वहां अमा ने मुझे से पूछा कि कल रात तुम कहा गए थे और इतनी देर से क्यों लोटे इस पर बाबु जी ने पूछा तुम गए कैसे थे मुझे सच बताना पड़ा कि हम उनकी सरकारी इंपाला कार से घूमने निकले थे चाए पी चुकने के बाद उन्होंने मुझे से कार के ड्राइवर को बुलाने के लिए कहा उन्होंने उससे पूछा कि क्या आप कार में कोई लोग बुक रखते हैं जब उन्होंने हां में जवाब दिया तो उन्होंने पूछा कि कल इंपाला कार कुल कितने किलो मीटर चली है जब ट्राइवर ने कहा कि 14 किलो میटर, तो उन्होंने कहा कि इसे नीजी इस्तेमाल की मच में लिखा जाए और अम्मा को निर्देश दिया कि प्रती किलो मीटर के हिसाब से 14 किलो मीटर के लिए जितना पैसा बनता है उसको निजी सचिफ को दे दे ताकि उसे सरकारी खाते में जमा कराया जा सके एक बार प्रधानमंतरी शास्त्री ने बिहार के कुछ लोगों को अपने घर पर मिलने का समय दिया उसी दिन इतिफाक से एक विदेशी मेहमान के सम्मान में एक समारोह का आयोजन कर दिया गया जहां शास्त्री जी का पहुँशना बहुत जरूरी था वहां से लोटने में उन्हें देर हो गई तब तक उनसे मिलने आए लोग निराश होकर लोट चुके थे अनिल शास्त्री बताते हैं यब शास्त्री जी को पता चला कि वो लोग बहुत इंतजार करने के बाद अभी अभी निकले हैं तो उन्हें अपने सचिफ से पूछा क्या उन्हें पता है कि वो कहां गए होंगी उन्हें बताया कि वो प्रधानमंतरी आवास के बाहर बस स्टॉप से कहीं जाने की बात कर रहे थे शास्त्री जी तुरंट अपने निवास से निकल कर बस स्टॉप पहुच गए उनका सचिव कहता ही रह गया कि लोगों को जब पता लगेगा तो वो क्या कहेंगे शास्त्री जी ने जवाब दिया और तब क्या कहेंगे जब उन्हें पता चलेगा कि मैं लोगों को आमंतरित करने के बाद भी उनसे नहीं मिला सचिव ने कहा कि मैं उन्हें लेने चला जाता हूँ लेकिन शास्त्री ने कहा नहीं मैं उन्हें लेने खुझ जाऊँगा और इस खलती के लिए माफी मांगूंगा जब वो बस स्टॉप पर पहुँँचे तो उन्होंने उन्हें बस का इंतजार करते हुए पाया शास्त्री जी ने उनसे माफी मांगी और अपने साथ उन्हें अपने घर के अंदर लाए 11 जनवरी 1966 को यब लाल बहदुर शास्त्री का ताशकन में निधन हुआ तो उनके डाचा में सबसे पहले पहुँशने वाले शक्स थे पाकिस्तान के राश्पती अयोभा उन्होंने शास्त्री के पार्थिव शरीर को देख कर कहा Here lies a person who could have brought India and Pakistan together यानि यहां एक ऐसा शक्स लेता हुआ है जो भारत और पाकिस्तान को साथ ला सकता था जब शास्त्री के शव को दिल्ली लाने के लिए ताशकंध हवाई अड़े पर ले जाया जा रहा था तो रास्ते में हर सोवियत भारतिय और पाकिस्तानी जंडा चुका हुआ था जब शास्त्री के ताबूत को कार से उतार कर विमान पर चढ़ाया जा रहा था तो उसका कंधा देने वालों में सोवियत प्रधान मंत्री एलेकसे कोसगिन के साथ साथ कुछ दिन पहले शास्त्री का मकौल उड़ाने वाले राशपती अयूब खावी थे शास्त्री के जीवनीकार और उनके सचिव रहे सीपी श्रिवास्तव लिखते हैं मानव इतिहास में ऐसे बहुत कम उदाहरन है कि एक दिन पहले एक दूसरे के घोर दुश्मन कहे जाने वाले प्रटिद्वन्दी ना सिर्फ एक दूसरे के दोस्त बन गए थे बलकि दूसरे की मौत पर अपने दुख का इजहार करते हुए उसके ताबूत को कंधा दे रहे थे शास्त्री की मौत के समें उनकी जिन्दगी की किताब पूरी तरह से साफ थी ना तो वो कोई पैसा छोड़ कर गए थे ना ही कोई घर या जमीन रेहान फदल बीबीसी दिल्डी